नमस्कार मित्रों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मित्रों, दीपावली का पर्व इस साल 14 या 15 नवंबर को है। ऐसे में सही तिथि, शुभ मुहूर्त और लक्ष्मी पूजन की विधि क्या रहने वाली है, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएँगे तथा आप किस समय माता लक्ष्मी जी और गणेश जी की पूजा करें जिनसे कि आपके घर में खुशहाली आ सके, धन दौलत की प्राप्ति हो सके। तो मित्रों, दीपावली का त्यौहार कार्तिक मास की अमावस्या तिथि को मनाया जाता है। इस दिन माँ लक्ष्मी और गणेश जी का पूजन करने की मान्यता है। आमतौर पर यह पाँच दिनों का होता है, लेकिन इस बार पाँच दिवसीय दीपों का यह पर्व पाँच दिन के बजाय चार दिन का ही होगा। और छोटी दिवाली यानी रूप चौदस और दीपावली एक ही दिन मनाई जाएँगी। धनतेरस भी दीपावली के ठीक एक दिन पहले यानी तेरह नवंबर की रहेंगी। तिथियों में उतार चढ़ाव के कारण लोगों में इस बात को लेकर असमंजस की स्थितियाँ बनी हुई हैं कि दीपावली किस दिन मनाई जाएँगी। आज के इस वीडियो में हम आपको दीपावली का सही तिथि, लक्ष्मी पूजन का शुभ मुहूर्त और इसकी पूजा विधि के बारे में भी बताएँगे सारी जानकारी विस्तार से। तो वीडियो को आप पूरा अवश्य देखें। उससे पहले इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि रोजाना राशिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बेहतर बना सकें। तो मित्रों, लक्ष्मी पूजन का शुभ मुहूर्त के बारे में बात करें तो साल 2020 में दीपावली का त्यौहार 14 नवंबर शनिवार के दिन मनाया जाएगा। लक्ष्मी पूजा का शुभ मुहूर्त शाम के पाँच बजकर अट्ठाईस मिनट से शाम के सात बजकर चौबीस मिनट तक रहेगा। प्रदोष काल का समय शाम पाँच बजकर अट्ठाईस मिनट से शाम आठ बजकर सात मिनट तक रहेगा। वहीं वृषभ काल का समय शाम पाँच बजकर अट्ठाईस मिनट से सात बजकर चौबीस मिनट तक रहेगा। अमावस्या तिथि प्रारंभ होंगी चौदह नवंबर शाम के दो बजकर सत्रह मिनट पर। वहीं अमावस्या तिथि समाप्त होंगी पंद्रह नवंबर प्रातः काल में। ऐसे में महा आपका महानिशित काल शुभ मुहूर्त दीपावली के दिन महानिशित काल में माता काली की पूजा किया जाता है और महानिशित काल में पूजा मुहूर्त होता है रात्रि के ग्यारह बजकर पंद्रह मिनट से प्रातः काल बारह बजकर तीस मिनट तक। पूजा की कुल अवधि पैंतीस मिनट की होंगी। वहीं शास्त्रों के अनुसार दिवाली पर लक्ष्मी पूजन बहुत ही विशेष होता है। जिस दिन अमावस्या होती है उसी दिन दिवाली मनाई जाती है। अमावस्या तिथि पर संध्या काल और रात्रि शुभ मुहूर्त में माँ लक्ष्मी भगवान गणेश जी की पूजा आराधना की जाती है। संध्या काल के समय घर के पूजा स्थल पर चौकी पर लक्ष्मी गणेश जी की प्रतिमा को और जल से भरे लक्ष्मी जी के सामने घी के दीपक को जलाएं। इसके बाद हाथ में जल पुष्प लेकर सभी देवी देवताओं का आह्वान करें और विधिवत लक्ष्मी और गणेश जी की पूजा अवश्य करें। पूजा में खीर, बतासे, पंचमेवा, गुड़, फल, फूल, मिठाई, कमल का फूल और माँ लक्ष्मी जी के प्रिय कोड़िया अर्पित करें। अब माता लक्ष्मी के मंत्रों का जाप करें और श्री सूतक जी का पाठ करें। दिवाली पर महालक्ष्मी के पूजन के बाद तिजोरी और बही खाते का पूजन करें। पूजा के बाद घर के सभी कोनों में दिए जलाएं। दिवाली के दिन यदि आप माँ लक्ष्मी और गणेश जी के एक साथ धन के देवता कुबेर जी का भी पूजन करते हैं तो आपके लिए यह बहुत ही शुभ रहता है। ऐसे में इस बार आपकी दीपावली शुभ रहे, इसके लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। आपका दिन शुभ हो, मंगलकारी हो। जय मां विंध्यवासिनी।